सरदार देखना जैसे ही टी-्रेक्स मेरे सामने आएगा मैं उसको एक ही बार में धारा साही कर दूँगा खागरे को जो तरह टी-्रेक्स आ गया सरदार क्या यही टी-्रेक्स है हाँ यही है टी-्रेक्स जा जा कर एक ही बार में धारा साही कर दे उसे चल जा सरदार मैं हाँ बेटा तू ही चल जा और टी-्रेक्स को धूल चटा करा सरदार मैं हाँ रे तू ही यहाँ और कौन है जो टी-्रेक्स को एक ही बार में धारा साही करने के लिए कह रहा था मेरे दो छोटे छोटे नन्ने मुन्ने बच्चे हैं सरदार हाँ हमें भी पता है तेरे दो छोटे छोटे नन्ने मुन्ने बच्चे हैं लेकिन आज हमारा मसीहा तू ही है चल जा अगर आज तूने उसे हरा दिया तो सारे डाकूओं के बीच तुम्हारा नाम बड़ी अदब से लिया जाएगा मैंने जोस में होस खो दिया था सरदार मुझे लगा था कि टी रेक्स कोई छोटा जानवर होगा लेकिन ये तो इतना वी साल है कि मुझे लाली पॉप की तरह चबा जाएगा अब वह तुम्हें लाली पॉप की तरह चबाए या टाफी की तरह तुम्हें तो जाना ही पड़ेगा कजोधरा जड़ा इसे ढखेल तो थोड़ा सा तो रहम करो सरदार आपके भी छोटे छोटे बच्चे होंगे मैंने अभी तक तो साधी ही नहीं किया तो बच्चे कहां से होंगे सरदार खा जाएगा मुझे वो उससे पहले तो उससे खा जाना चल भागरेगा जोटरा भूरा को ही उससे निपटने दे मुझे मत खाना अगर मुझे खाया तो तुम्हारा पेट खराब हो जाएगा यह क्या हुआ टी रेक्स ने तो भूरा के मुझे पर होग दिया सरदार जल्दी चलो नहीं तो भूरा उसके निचे दब जाएगा भूरा भूरा उट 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 मैं कहा हूँ मेरे सामने इतना अंधेरा क्यों है मैं कहा हूँ गजोधरा जाकर उसका थोबड़ा साफकर बड़ा हीरो बन रहा था अभे अभी तक तु गया नहीं सरदार में बहोस हो जाऊंगा इतना बदबुदार है टीरेक्स की पोटी आप जाऊ ना सरदार आपने तो गधे का सूसू भी पी लिया है तो साइद आप टीरेक्स की पोटी को भी बरदास कर लेंगे मैं नहीं जाऊंगा तू ही जा मैं भी नहीं जाऊंगा अब बोल मैं जाऊंगा पता नहीं टीरेक्स वोग पहली चावी कहां चुपा रखा है चल बड़े बड़े डिंगे मार रहा था कि टीरेक्स को मैं एक ही बार में धारासा ही कर दूँगा उसने तेरे मुह पर ही हग दिया तेरे चकर में मैं भी फंस गया टीरेक्स का टटी साप करना पड़ रहा है कितना बदबू है भूरा आगे तलाब है चल इसमें कुझ जा गजोधरा पूरा साप हो गया जड़ा देख कही और तो नहीं लगा है गजोधरा कुछ बोल क्यों नहीं रहा मुह में जबान नहीं है क्या क्या कर रहा है मगर मच मगर मच कहा है मगर मच पीछे देख पीछे भाग रहे गजोधरा अरे क्या हो गया गजोधरा और भुरा इतना जोड से हाफ क्यों रहे हो कहीं भूत देख लिया क्या सरसर अब इतना सरसरा क्यों रहा है जल्दी बोल क्या हुआ सरदार वहाँ पानी में मगर मच है वो अभी हम दोनों को अपना नास्ता बनाने ही वाला था जैसे तैसे बच के आए है रे दादा अब भाग क्यों गए सरदार भाग रे भुरा तेरा बाप आ गया ए उपर वाले मुझे एक ही बार में उठा ले इतना डरा डरा के मेरे गुर्दे क्यों लालका रहा है मेरे तो गुर्दे ही सिकूड गए बाप बरे कितना खतरनाक है वो सरदार मैं नाचू क्या यहाँ गुर्दे मुझे को आ रहे हैं और तुझे नाचना है सपेरा जड़त देख तो कहीं कजुधरा और भूरा नजर आ रहे हैं की नहीं नजर तो आ रहा है ज्या नजर आ रहा है टी रेक्स आपो जल्दी भूरा वो देखो वहाँ उपर ट्रेन खड़ी है अगर किसी तरह हम वहाँ पहुँच गए तो यहाँ से बाहर निकल सकते हैं क्या कहते हो लेकिन वो तो काफी उचाई पर है वहाँ तक पहुँचना आसान नहीं होगा चलो एक बार कोशिस तो करते हैं और कोई रास्ता भी तो नहीं बचा है चलो अब वहीं चलते हैं पहले मैं चड़ता हूँ नीचे से तुम धक्का देना गज़धरा धक्का लगाओ लगा तो रहा हूँ टी रेक्स की आवाज भूरा जल्दी चड़ टी रेक्स आ रहा है अबे जल्दी चड़ वह नज़्दी का गया अबे मुझे छोड़ कर कहा भग लिया जल्दी ट्रेन में चड़ जा ये ट्रेन तो अपने आप चलने लगी सर्दार आप इतनी उचाई पर कैसे आए अबे जल्दी ट्रेन रो और हमें भी बैठा उसने टी रेक्स आ रहा है सर्दार ये ट्रेन नहीं रूप सकती अपने आप चल रही है कोई उपाय करके जल्दी इसमें आ जाओ सर्दार टी रेस तो सामने से आ रहा है कही ट्रेन उससे टकरा कर नीचे न गिर जाए नहीं तो हम सब टै बोल जाएंगे लगता है अप टकर हो का रहेगी सर्दार मैं नाचू क्या आप और कि रहाँ, ब लगता है कि अपने से आपाय कर दाएंगे लौग मैं लूपस्ट श्राव कर लुब अप्टब्याओ जश कर दो रहाँ पप्टब्याओने पर व्वेट कर व्वेश्रा कर में दीूपस्टोब्याओ झाल झाल